प्रवाद करण और नेसल हराल टीवी के लिए इंदोर के सबसे पुराने नहरू पार्क में बैठा हूँ जो सज्जन मेरे साथ हैं वे हैं सुनील सुनी जो की चेस मास्तर हैं कोच हैं और इन्हें नेसनल आर्विटर का पद भी हसिल है हलाकि इनके लिए एक बहुत बड़ी उपलब्दी है और इंदोर के लिए सम्मान और गोरों की बात है क्योंकि मद्द परदेश से जो दो मैच और्विटर महावले शुरम जा रहा हैं जहांकि सत्रें जोल इंपेड़ हैं उसमें सुनील सुनी जी भी एक हैं आदरणी ये बताईए कि आपको यह आउसर केसे मिला धन्यवाद ये अवसर मुझे इस तरह मिला कि अभी तक मैंने ऑफिशली सन 2012 से अभी तक मैंने ऑफिशली कम से कम 25 से 30 बड़े-बड़े इंटरनाशनल टूर्नामेंट्स में और शफलता अब रुबा काम किया है कई में मैं चीफ आर्विटर भी रहा हूँ बस इन्ही को देखते विए और मद्यविदेश से और इंदोर की तरफ से सफसे ज़ादा मेरा जो ये रहा है इस तरह का प्रतिनी दित हुआ वह देखते विए ओल इंडिया चैस फेडरेशन ने मुझे इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग दी और मेरे अलावा 90 खिलाडे और 90 और ओर ओर्विटर को ये ट्रेनिंग दी गई थी महावली पूरम में रिसेंटली उसके बाद हमारा चैन वर्ट चैस फेडरेशन ने किया है तो उसके आधार पे मेरा और मदेब देश के कोर्स आगर जिले के हैं महानुभाव उनका भी सेलेक्शन यहाँ हुआ है आप तो पहले और बिटर का शेप कर चुके हैं तो ये ट्रेनिंग क्यों दी गई गई क्यावल ओलिम्पियाड के मद्दे नजर दी गई जी हां एक्चुली में क्या है सर की 400 ओलिम्पियाड है जो की रशिया और यूकरेन के युद्ध की वज़े से भारत में यह आ सका है कहां था पहले यह यहां पर मौस्कों में खेला जाने वाला था रशिया में लेकिन उनका युद्ध का इस्तिती चल रही है इसलिए वहां से इसको शिफ्ट किया गया और आप देखें कि एशिया में 30 साल बार और भारत में पहली बार ओलिम्पियाड का आयोजन हो रहा है यह आप नेशनल में करते हैं और ओलिम्पियाड में करने जा रहा है चुकि आपको प्रसिक्शन दियागा ऐसे सवाल यह उठता है कि उसमें इसा नया क्या होने वाला जो आप इन टूर्नामेंट्स में नहीं करते हैं लेकिन चुकि ओलम्पियाड है जिसमें देश की साख जूड़ी होई है और यहां पर हम डिसिजन कोई भी देते हैं कुछ भी गलट डिसिजन होता है तो यहां पर सिधा कंट्री से कंट्री को जवाबदारी बनती है तो इस वजह से हमको कहीं ना कहीं इंडिया को प्रतिनी सब्सक्राइब करें तो टेवल पर कोई अपरी ता आपको देखने को मिली या दूसरा अर्विटर को मिली हां कई बार ऐसा होता है जैसे कि जब इलेक्ट्रोनिक डिवाइसेस का नया नय उपयोग स्टार्ट हुआ था हमारे देश में और विदेश में भी तो कई खिलाडि थी कि उसने पेर के जूते में कोई डिवाइस फिट किया था और कैमरा भी यूज करते थे जैसे स्पैक्स में कैमरा लगाना तो इसी कई अपरी घटना ही हुई है बोड के उपर कि जब खिलाडियों ने कम समय में ज्यादा सफलता हासिल करने के लिए इस तरह की हरकते की है पर आर्बिटर ने चुकि जब उनका प्रदर्शन देखा कि वो एक इस लेवल के खिलाडी नहीं है जो कि इतने बड़े-बड़े लेवल के खिलाडियों को बीट कर पा रहे है तो उनको वाच किया गया और वाच करने के बाद उनको दूसरे से तीसरे टूनामेंड में पक सर इस तरह की कोई घटना ओलम्पियाड जैसे लेवल पर तो कोई नहीं करता है क्योंकि वहां कंट्री की भी बात आ जाती है एंडी विजो नहीं ही रहता है एक आर्बिटर का काम होता है कि कभी भी कोई विवाद होता है जो बोर्ड के उपर होता है जैसे ड्रॉ की स्थित होता है तो वह अर्बिटर को एक चेस का नॉलेज होना चाहिए ताकि वह उसको क्लियर कर सके आप जबाब थोड़े चोटे करदें आप यह बताइए कि धर्ती पर कोई भी काम पेशो के लिए हो रहा है सब पेशे बर हो गया है तो आपको क्या फीस मिलेगी वहां पर इस का मैं अभी सोच नहीं रहा हूं फीस के बारे में यह तो देश के लिए काम करने ही मरे लिए बहुत सोभागी के बात है से ठीक है सुने इलसो नीज से बात करने के लिए बहुत बहुत अन्यवाद है